हेलो दोस्तों, कैसे आप? होप you doing well. तो दोस्तों इस वीडियो में हम बात करेंगे Nifty इंडेक्स और Bank Nifty इंडेक्स के बारे में कि कल के Trading session में हम Bank Nifty इंडेक्स और Nifty इंडेक्स को किस प्रकार ट्रेड कर सकते हैं, कल के Trading session में कौन-कौन से इंपॉर्टेंट लेवल्स हो सकते हैं जिनके अकॉर्डिंग हम अपना ट्रेड प्लान कर सकते हैं, और Nifty इंडेक्स और Bank Nifty इंडेक्स में हमारा क्या ट्रेड सेटअप बन रहा है, कल के दिन हमारा क्या प्लान रहने वाला है, कंप्लीट डिटेल में बात करेंगे। तो वीडियो को एंड तक जरूर देखें। तो सबसे पहले हम बात करते हैं Nifty इंडेक्स के बारे में कि कल के Trading session में Nifty इंडेक्स में हमारा क्या ट्रेड सेटअप बन रहा है और कौन-कौन से लेवल इंपॉर्टेंट हो सकते हैं कल के Trading session में। तो दोस्तों यहाँ पर आप देख रहे हैं कि Nifty इंडेक्स का डेली चार्ट लगा हुआ है और दोस्तों यहाँ पर आप देख रहे हैं कि Nifty इंडेक्स की जो डायरेक्शन है वो अप साइड में है। पिछले दो दिनों से Nifty index gap up open हो रहा है, लेकिन जो end of the day closing आ रही है वो नेगेटिव आ रही है। ऐसा लग रहा है दोस्तों कि Nifty इंडेक्स ऊपर जाने की कोशिश कर रहा है, लेकिन कोई है जो उसको नीचे की साइड खींच रहा है। लेकिन दोस्तों ओवरऑल जो डायरेक्शन है वो अप साइड है। और दोस्तों यहाँ पर जो सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट लेवल है वो है दोस्तों 18,265 के आसपास का लेवल। पिछले 3-4 वीक से हम डिस्कस कर रहे हैं कि इस लेवल के ऊपर जब तक Nifty इंडेक्स ट्रेड नहीं करेगा तब तक हमें अप साइड में अच्छा मोमेंटम देखने को नहीं मिलेगा। और दोस्तों डाउन साइड में रेंज की बात करें तो डाउन साइड में 17,760 के आसपास का लेवल, ये लेवल भी बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट है डेली चार्ट पर। तो इन दो लेवल्स को आप अभी भी वैलिड मान सकते हैं। तो ये दोनों लेवल बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, इनको आप जरूर ध्यान में रखें। इसके बाद दोस्तों अगर हम Nifty इंडेक्स को आवरली चार्ट पर देखें तो आवरली चार्ट में भी दोस्तों आप यहाँ पर देख रहे हैं कि Nifty इंडेक्स की जो डायरेक्शन है अप साइड है। और दोस्तों यहाँ पर कल के वीडियो में मैंने आपसे कहा था कि एक ट्रेंड लाइन को भी Nifty इंडेक्स फॉलो कर रहा है। और दोस्तों दूसरी ट्रेंड लाइन ये जो मैंने अभी ड्रॉ की है ये भी एक ट्रेंड लाइन है, इस पर भी Nifty इंडेक्स बार बार सपोर्ट ले रहा है और सपोर्ट लेकर धीरे धीरे ऊपर जाने की कोशिश कर रहा है। लेकिन end of the day Nifty index की जो क्लोजिंग आ रही है वो नेगेटिव आ रही है। तो इस प्रकार दोस्तों आपको Nifty इंडेक्स में डायरेक्शन पता चल गई है कि Nifty इंडेक्स में ओवरऑल डायरेक्शन अपसाइड में है, लेकिन end of the day Nifty index वहां से करेक्ट कर रहा है। तो इस बात को आपको ध्यान में रखना है। इस प्रकार दोस्तों आपको Nifty इंडेक्स में डायरेक्शन क्लियर हो चुकी है कि Nifty इंडेक्स की जो डायरेक्शन है वो अपसाइड में है। अब हम दोस्तों बात करते हैं इंट्राडे की कि इंट्राडे में हमें Nifty इंडेक्स को किस प्रकार ट्रेड करना है। हमें डायरेक्शन पता चल गई है कि Nifty इंडेक्स की जो डायरेक्शन है वो अपसाइड में है। अब हम दोस्तों इंट्राडे में यहाँ पर इंपॉर्टेंट लेवल्स की बात करें तो इंट्राडे में सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट लेवल है दोस्तों 18,200 का लेवल, जो कि दोस्तों रेजिस्टेंस लेवल है। आज इस लेवल के आसपास Nifty इंडेक्स की ओपनिंग हुई, लेकिन वहां से Nifty इंडेक्स करेक्ट कर गया। तो दोस्तों कल के Trading session में ये इंपॉर्टेंट रेजिस्टेंस की तरह वर्क कर सकता है। 18,200 का लेवल बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट लेवल है। डाउन साइड की बात करें, आप यहाँ पर देख रहे हैं कि Nifty इंडेक्स में ये डबल बॉटम पैटर्न बना है, तो इस लेवल के नीचे अगर Nifty इंडेक्स निकलेगा तो हम यहाँ पर शॉर्ट पोजीशन को भी कंसिडर करेंगे। और दोस्तों ये लेवल है 18,070 के आसपास का लेवल, इस लेवल के नीचे अगर Nifty इंडेक्स निकलता है तो हम यहाँ पर शॉर्ट पोजीशन बनाएंगे और हमारा जो टारगेट रहने वाला है वो 18,020 के आसपास रहने वाला है। ये जो लेवल है दोस्तों, इस लेवल के आसपास हम अपना पहला टारगेट रख सकते हैं। और दोस्तों इस लेवल का भी ब्रेकडाउन होता है तो हम यहाँ पर इस स्विंग लो के आसपास अपना सेकंड टारगेट प्लान कर सकते हैं। दोस्तों लेवल है 17,930 के आसपास का लेवल है, तो ये लेवल भी दोस्तों कल के Trading session में आपको देखने को मिल सकता है। लेकिन दोस्तों Nifty इंडेक्स की जो ओवरऑल डायरेक्शन है, हमने यहाँ पर डेली चार्ट में देखी है कि वो अप साइड में है, तो हमें यहाँ पर अप साइड के लिए रेडी रहना है। तो हमें यहाँ पर जो भी ट्रेड प्लान करना है वो यहाँ पर अप साइड की डायरेक्शन को ध्यान में रखते हुए करना है। लेकिन दोस्तों अगर 18,000 के आसपास का लेवल ब्रेक होता है तो हम यहाँ पर शॉर्ट पोजीशन को भी कंसिडर कर सकते हैं, क्योंकि ये बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट लेवल है। इस लेवल के नीचे अगर Nifty इंडेक्स निकलेगा तो हम यहाँ पर 18,900 के आसपास के लेवल को भी देख सकते हैं। एग्जैक्टली मैंने बताया कि 17,930 के आसपास आप अपना टारगेट प्लान कर सकते हैं। लेकिन दोस्तों Nifty इंडेक्स ने जो यहाँ पर डबल बॉटम पैटर्न बनाया है उसके अकॉर्डिंग मुझे नहीं लग रहा कि कल के Trading session में हमें डाउन साइड में कोई ज़्यादा अच्छा मोमेंटम देखने को मिलेगा। हमें यहाँ पर अप साइड के लिए तैयार रहना है, हमें यहाँ पर अप साइड में अच्छा मोमेंटम देखने को मिल सकता है, क्योंकि दोस्तों कल के दिन मैंने यहाँ पर जो ये ट्रेंड लाइन बताई थी इसका आज ब्रेकआउट भी आया, क्योंकि यहाँ पर पहले से ही Nifty index gap up open हुआ था, तो इस वजह से इस ट्रेंड लाइन का ब्रेकआउट हमें देखने को मिला। लेकिन ये ब्रेकआउट सस्टेन नहीं हुआ, वापस Nifty इंडेक्स उसी लेवल के आसपास क्लोज हो गया। जो क्लोजिंग कल के Trading session में आई थी उसी के लगभग आसपास आज भी Nifty इंडेक्स की क्लोजिंग आई है। लेकिन दोस्तों ट्रेंड लाइन पर ये अगर पुल बैक है, यहाँ से प्राइस रिवर्स होता है तो हमें यहाँ पर 18,200 के आसपास का लेवल फर्स्ट टारगेट के रूप में देखने को मिल सकता है। इसके ऊपर निकलता है तो हम यहाँ पर 18,250 के आसपास का लेवल भी कल के Trading session में देखने को मिल सकता है और हमें यहाँ पर Nifty इंडेक्स में स्ट्रेट अपसाइड का मोमेंटम देखने को मिल सकता है। तो इस प्रकार दोस्तों आपको कल के Trading session में Nifty इंडेक्स में ट्रेड को प्लान करना है और इन इंपॉर्टेंट लेवल्स को भी आपको कल के Trading session में ध्यान में रखना है। अब हम दोस्तों बात करते हैं Bank Nifty इंडेक्स के बारे में कि Bank Nifty इंडेक्स में कौन-कौन से इंपॉर्टेंट लेवल्स है जिनको कल के Trading session में हम ध्यान में रख सकते हैं और उनके अकॉर्डिंग हम अपना ट्रेड प्लान कर सकते हैं। तो सबसे पहले दोस्तों हम डेली चार्ट पर Bank Nifty इंडेक्स की डायरेक्शन देख लेते हैं कि डेली चार्ट पर Bank Nifty इंडेक्स की डायरेक्शन क्या है। तो दोस्तों यहाँ पर आप देख रहे हैं कि Nifty इंडेक्स की तरह Bank Nifty इंडेक्स की भी डायरेक्शन अप साइड में है। Bank Nifty इंडेक्स भी अप साइड में जाने की कोशिश कर रहा है, ऊपर की साइड निकलने की कोशिश कर रहा है, लेकिन ऐसा लग रहा है कि Bank Nifty इंडेक्स को नीचे की तरफ कोई खींच रहा है। लेकिन दोस्तों यहाँ पर Bank Nifty इंडेक्स की जो डायरेक्शन है वो अप साइड में है। आपको इस बात को कल के Trading session में ध्यान में रखना है। और दोस्तों Nifty इंडेक्स में इंपॉर्टेंट सपोर्ट लेवल की यहाँ पर बात करिए डेली चार्ट पर, तो यहाँ पर जो इंपॉर्टेंट सपोर्ट लेवल है वो बयालीस हज़ार छह सौ के आसपास का लेवल है। ये लेवल बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। इस लेवल का अगर ब्रेकडाउन कल के Trading session में देखने को मिलता है तो ही हम यहाँ पर शॉर्ट पोजीशन को कंसिडर करेंगे। इससे पहले हम कोई भी शॉर्ट पोजीशन कंसिडर नहीं करेंगे। अब हम दोस्तों बात करते हैं इंट्राडे की कि Nifty इंडेक्स को हमें कल के Trading session में किस प्रकार ट्रेड करना है, इंट्राडे में कौन-कौन सी लेवल है जिनको हम कल के Trading session में ध्यान में रख सकते हैं और उनके अकॉर्डिंग अपना ट्रेड प्लान कर सकते हैं। तो दोस्तों यहाँ पर Bank Nifty इंडेक्स की जो डायरेक्शन है वो यहाँ पर आप देख रहे हैं, ये ट्रेंड लाइन भी आपको बता रही है कि Bank Nifty इंडेक्स की जो डायरेक्शन है वो अप साइड में है। अब दोस्तों हमें जो भी ट्रेड प्लान करना है वो हमें अप साइड की डायरेक्शन को ध्यान में रख कर करना है। इसके बाद दोस्तों Bank Nifty इंडेक्स में इंपॉर्टेंट लेवल्स की बात करें तो यहाँ पर दोस्तों सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट लेवल है, मैंने अभी डेली चार्ट पर भी आपको बताया है कि बयालीस हज़ार छह सौ के आसपास का लेवल बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट लेवल है। अगर इस लेवल का ब्रेकडाउन होता है तो हम यहाँ पर शॉर्ट पोजीशन को कंसिडर कर सकते हैं और दोस्तों यहाँ पर हम फर्स्ट टारगेट के रूप में इस लेवल के आसपास का टारगेट प्लान कर सकते हैं। दोस्तों लेवल है बयालीस हज़ार चार सौ सत्तर के आसपास का लेवल, इस लेवल के आसपास हम अपना पहला टारगेट प्लान कर सकते हैं और इस लेवल के भी नीचे अगर Bank Nifty इंडेक्स निकलता है तो सेकंड टारगेट के रूप में हम इस लेवल को कंसीडर कर सकते हैं। दोस्तों लेवल है बयालीस हज़ार दो सौ सत्तर के आसपास का लेवल, इस लेवल के आसपास हम सेकंड टारगेट को भी प्लान कर सकते हैं। लेकिन दोस्तों Bank Nifty इंडेक्स जिस डायरेक्शन में जाने की कोशिश कर रहा है उसके अकॉर्डिंग मुझे नहीं लग रहा कि कल के Trading session में आपको डाउन साइड में कोई अच्छा मोमेंटम देखने को मिलेगा। हमें दोस्तों यहाँ पर अप साइड के लिए रेडी रहना है। यहाँ पर अप साइड में हमें बहुत ही अच्छा मोमेंटम कल के Trading session में देखने को मिल सकता है। कल दोस्तों वीकली एक्सपायरी भी है तो आपको प्रीमियम डीके का भी ध्यान रखना है, क्योंकि प्रीमियम डीके बहुत ही तेजी से होते हैं एक्सपायरी को, तो आपको केवल इन द मनी या एट द मनी में ही ट्रेड करना है। Out of the money options में आपको ट्रेड बिल्कुल भी नहीं करना है। और दोस्तों यहाँ पर हम लॉन्ग पोजीशन की बात करें तो हम यहाँ पर लॉन्ग पोजीशन बनाएंगे। बयालीस हज़ार आठ सौ बीस के ऊपर अगर Bank Nifty इंडेक्स निकलेगा तो हम यहाँ पर लॉन्ग पोजीशन बनाएंगे और दोस्तों हम यहाँ पर तैंतालीस हज़ार अस्सी के आसपास का टारगेट लेकर चल सकते हैं, जो कि आज के Trading session का हाई है। तो इस लेवल के आसपास हम अपना टारगेट प्लान कर सकते हैं। और दोस्तों बयालीस हज़ार अस्सी के ऊपर अगर Bank Nifty इंडेक्स निकलता है तो प्रीवियस जो भी स्विंग हाई है उसको हम एज ए टारगेट कंसिडर कर सकते हैं। और दोस्तों वो लेवल है तैंतालीस हज़ार दो सौ पचास के आसपास का लेवल, ये लेवल हम एज ए सेकंड टारगेट के रूप में प्लान कर सकते हैं। तो इस प्रकार दोस्तों आपको अपनी एंट्री को प्लान करना है और अपने टारगेट्स को प्लान करना है। जो भी स्विंग हाई ब्रेक होता है और उसके ऊपर Bank Nifty इंडेक्स सस्टेन करता है तो हम अपसाइड के लिए जो भी प्रीवियस हाई है उनको एज ए टारगेट कंसिडर कर सकते हैं। लेकिन दोस्तों यहाँ पर इंपॉर्टेंट लेवल्स को आपको ध्यान में रखना है। बयालीस हज़ार आठ सौ बीस के ऊपर Bank Nifty इंडेक्स सस्टेन करता है तो ही हम यहाँ पर लॉन्ग पोजीशन को कंसिडर करेंगे और बयालीस हज़ार छह सौ के नीचे अगर Bank Nifty इंडेक्स सस्टेन करता है तो हम यहाँ पर शॉर्ट पोजीशन को कंसिडर करेंगे और जो भी प्रीवियस स्विंग लो है उनको हम एज ए टारगेट के रूप में कंसिडर कर सकते हैं। तो इस प्रकार दोस्तों आपको इन लेवल्स को कल के Trading session में ध्यान में रखना है और इन लेवल्स के अकॉर्डिंग ही आपको अपना ट्रेड सेटअप बनाना है। इसके अलावा दोस्तों अगर Bank Nifty इंडेक्स इस रेंज में ट्रेड करता है तो हमें यहाँ पर कोई भी ट्रेड प्लान नहीं करना है। अगर आप ऑप्शन सेलर है तो यहाँ पर आप सेल पोजीशन को कंसिडर कर सकते हैं, लेकिन अगर आप ऑप्शन बायर है तो यहाँ पर आपको कोई भी ट्रेड प्लान नहीं करना है। इस रेंज का जिस साइड भी ब्रेकआउट होता है उसी साइड हम अपना ट्रेड प्लान करने वाले हैं। तो इस प्रकार दोस्तों ये है इंपॉर्टेंट लेवल्स, इनको आपको कल के Trading session में ध्यान में रखना है और इनके अकॉर्डिंग ही आपको अपना ट्रेड सेटअप बनाना है। इस प्रकार दोस्तों इस video में इतना ही। अगर आपको ये वीडियो पसंद आया तो वीडियो को लाइक करें, अपने दोस्तों के साथ शेयर करें। इस Channel पर नए हैं तो Channel को सब्सक्राइब करने के साथ साथ बेल नोटिफिकेशन को ऑन करें ताकि आगे आने वाले वीडियोस का नोटिफिकेशन आपको मिलता रहे। चलिए मिलते हैं आपसे अगले वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, कीप लर्निंग।